Hello friends, स्वागत हीगए फिर से आपके Commerce मंत्रा में बच्चे आज हम лे के आँ हैं आपके लिए test Sir, test? हाँ बच्चे, test Sir, आपने तो पहले बताया नहीं कि आज हमारे test होने वाला है बच्चे इसे कहते Surprise Test अच्छा, Sir आपने हमारे सर दुका किया नहीं मेरे बच्चे, आज सच में आपका टेस्ट रखा गया था, हाँ बताया नहीं था, लेकिन हर संड़े आपको ध्यान रखना है आपका एक होने वाला है टेस्ट, सर कौन से टॉपिक का होगा, बच्चे जो भी आपका इस हफते में टॉपिक होंगे, वो सभी का आपका ए इसी कोशन आएगा, आपने करना है बच्चे उस वीडियो को, जो भी वीडियो चल रहा होगा, उस वीडियो को करना है बच्चे, पॉस और अपने हिसाब से कोशन पढ़के, उस कोशन का आंसर देने का प्रयास करना है, ठीक है ना, मन में ही, अपने मन में आंसर कोशन पढ आपको स्कूर कितना था गर 10 है तो दर्स में से 12 अपने आपको खुद ही दे दिजिगा ठीक है सर और अगर पूरी बटा पूरिया थो अपने आप खुद को शाबाशी दे देना ठीक है सेर हम समझ गे बहुत बढ़े मेरे बिच्चे आउ करें आज के लेक्चर स्टार्ट बट्ट स्टार्ट करने से वहले बच्चे मेरे बारे में पढ़ लेते हैं कुछ महत्वपुन्द बाते हैं नाम है बच्चे रागा वद्वा पेशे स असिस्टन प्रोफेसर, क्वालिफिकेशन बच्छे M.com, हाली में जिसे Net क्वालिफाई किया है, और बच्छे, शौंक है, पढ़ना, पढ़ना, लिखना और गाना, और आओ बच्छे, ये कोर्स, ये टेस्ट, ये जिस तरह पढ़ाया जा रहा है, अगर वो सब कुछ पसंद है, तो बच्छे, वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा, और हाँ, अगर बहुर अच्छा लगे, तो दूसरों को सहायता भी कीजेगा, बच्छे, शेर भी कीजेगा, आओ बच्छे, करें आज का टेस्ट, स्टार्ट, तो जी, आपके सामने पहला ही प्रश्न छूट्टू स क्या कहता है, what is the role of firms in a circular flow of income, बच्छे, firms का योगदान क्या था, क्यों थी firms, क्या goods को purchase करने के लिए, या goods को produce करने के लिए, या to earn income through wages, या capital देने के लिए, प्लीज सोच के बताएं, फर्म्स का योगदान क्या था, बच्छे, goods को purchase करने के लिए थुड़ी होता है उसका योगदान, ultimately, firms को तो क्या करना होता है, जो भी बच्छे, household sector होता है, जो भी बच्छे, कौन सा sector होता है, household sector होता है, उसके क्या करनी होते है, बच्छे, demand को fulfill हाएं न, और कैसे demand fulfill करेगा बच्छे, goods and services को produce करके, तो सही answer क्या हो मेरे बच्छे, सही answer हो आपका B, ठीक है बच्छे, अगर आपका ठीक है, तो एक number आपके पके, आओ बच्छे, चलें next question की तरफ, क्या कहता है, आज का दूसरा सवार, तो क्या कहता है, who earns money, who earns money and spend their income on goods and services, बच्छे, कौन सा sector पैसा क कमाता है, और अपनी उस income को, किसमें खर्च कर देता है, goods and services को खरीदने में खर्च कर देता है, सचो, सचो, बच्छे देखो, कौन सा, कौन सा sector पैसा कमाता है, प्लीज बोले, sir, household sector भी कमाता है, और कौन कमाता है, firms भी कमाती है, यहाना, producer sector भी कमाता है, लेकिन उस पैसे को goods and services को खरीदने में कौन सेक्टर यूज करता है answer is C आपका household sector अगर ठीक है तो एक नमबर आपके और पक्के आओ बच्चे चलें next question की तरब सुरे तो बहुत आसान है हाँ मरे बच्चे अगर आती हुई चीज है आपको तो आसान ही लगेगी ना अगर नहीं आती तो मुश्किल होती है आओ देखे क्या कहता है the two primary players in the the two primary players in the circular flow model are क्या कहते हैं बच्चे दो primary players कोन होते हैं circular flow में यह आपने बताना है yes circular flow में दो primary players कोन हैं अब सर यह primary players क्या होता है बच्चे आपको याद है जब हमने circular flow of income स्टार्ट किया था ना कौन सा topic स्टार्ट किया था जब हमने क्या स्टार्ट किया था circular flow of income उस्टे में आपको बताया गया था कि economy में काफी सरे सेक्टर होते हैं जैसे एक होता है बच्चे आपका household sector प्लीज समझना बड़े ध्यान से government के साथ साथ बच्चे और को नाता है आपका बाहरी सेक्टर जैसे हम क्या बहुते है foreign sector ठीक है ना जैसे import export भी तो करते हैं आप तो येस इसका technical name आगे जाके समझा जाएगा आपको लेकिन अभी के लिए मान लिजी foreign sector ठीक है ना जब हमने circular flow of income किया था ना बच्चे उसमें मने आपको चीज बताई थी कि बच्चे जो हम आज circular flow of income पहली class में पढ़ रहा है ना आज जो हम circular flow of income पढ़ रहा है ना उसमें सिर्फ कौन से sector होंगे household और producer sector ठीक है ना और इसे ही बच्चे हम क्या बोलते है two sector economy हाला कि हम पढ़ेंगे आगे जाके कि two sector economy, three sector economy और four sector economy क्या होती है हम आगे जाके पढ़ेंगे लेकिन अभी फिलहाल के लिए मान लिजे कि दो जो primary players होते हैं बच्चे circular flow of income में circular flow model में कौन-कौन से होते हैं बच्चे household sector और आपका producer sector I hope यहां तक आपको बात समझ आ गया होगा आओ बच्चे चले next question की तरफ एक number और दे दिजा अगर आपका ठीक है तो आओ चले बच्चे तो next question आज का चोथा सवाल क्या कहता है what is the driving force behind the circular flow of market economy driving force का मतलब होते है क्यों मतलब आओ चल क्यों रहया circular flow of income किस के दम पे चल रहा है जो भी आपका market economy है उसमें circular flow कि किस के मतल रहा है क्या पैसे के दम पे चल रहा है या reputation के दम पे fame के दम पे की profits के दमपे सोच के बता हूँ profits के दम पे नहीं चलता कोई भी Atteil मिथा circular तो पैसे के अंदर क्या include हो जाता है, बच्चे, automatically profit include हो जाता है, तो main driving force क्या होता है, circular flow को चलाने का बच्चे, money, next question, देखें क्या कहता है, आज का पांचवा सवार, बोला गया, what do businesses provide for the outside parties, यानि कि businesses, जो भी बच्चे business होते हैं, यानि कि producer sector, वो outside parties को क्या दे रहा है, जैसे यहां पर बच्चे कौन से सेक्टर होता है, अपका household sector, और household sector के लावा यहां कौन सा होता है, बच्चे, producer sector, यानि कि firms, तो question ही है, जैसे household sector, इधर देखो, household sector इने क्या देता है बच्चे, factor of production, हाँ है ना, land, labor, capital, entrepreneurship, और बदले में producer sector बच्चे क्या देता है इने, बदले में producer sector क्या देता है, इने, factor incomes, factor incomes, इने देता है, और बच्चे, इसी पैसे से आगे household sector क्या खरीता है, फिर इसी पैसे से आगे क्या खरीता है, इधर देखो, goods and services खरीता है, कैसे, इनको factor, ओह, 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 ना, इनको क्या sector क्या देता है बच्छे, goods and services तो question क्या था, what do businesses provide for the outside party, यानि कि businesses यानि कि producer outside parties को क्या देते हैं बच्छे, answer is ना तो goods, ना तो services, the answer is goods and services, बात समझाते है बच्छे, money भी नहीं, main motive क्या होते है बच्छे, businesses का production production करना, किसका goods and services का, I hope यहां तक आपको बात है clear होई होंगी, आज के next question बच्छे क्या है, देखिए प्लीज, six question क्या कहता है, what are the technical terms for the two main parties in the model, बच्छे, दो main parties को उन से दे बता हो बच्छे, एक household sector था और दूसरा कहता था बच्छे, producer sector, इनका दो main पार्टी का technical term क्या होता है, technical term, यानि किस नाम से नहीं बुलाते है, देखिए please, क्या consumer और factories के नाम से बुलाते है, क्योंकि household sector क्या होता है, consumer बिल्कुल ठीक, और producer sector क्या होता है, बच्छे, producer sector factories होते है, लेकिन हम कभी इनको ऐसे नहीं बुलाते हैं, कि इनको किस नाम से बुलाते हैं, वो टेक्निकल नाम आपको बताने है, ठीके ना, तो consumer factory नहीं होता, क्या producer और consumer होता है, जी हाँ, producer और consumer हम बुल सकते हैं, ठीके ना, school और taxpayer भी नहीं होता है, बच्छे, people और CEO भी नहीं होता है, तो सिधा-सादा गलत जवाब दिख रहे थे, ठीके ना, तो सही जवाब क्या है, मेरे बच्छे, सही जवाब आपका है, producer and consumers, आओ बच्छे, next question की तरफ क्या कहता है, आज का 7th question, what are the resources, resources employed to produce goods and services, ठीके बच्छे, कौन-कौन से resources चाहिए, goods and services बनाने के लिए, बच्छे, household sector आपको पता है, producer sector पता है, बताओ, please producer sector में अगर क्या generate करना है, बच्छे, किसका generation करना है, अगर आपको generation करना है, goods and services का, तो कौन-कौन से, प्लीज, बताओ, क्या के चीज़े चाहिए होते हैं, बच्छे, एक, कुछ तो चीज़े चाहिए होते हैं, वो कौन से, factor of production, बताना जर्वो क्या-क्या था, land, labor, capital, entrepreneur, हाँ है ना, ये, दाणसर is C, आगे चलें, बच्छे, क्या सवाल है, आज का आठमा सवाल, क्या कहता है, बोला कि, in the circular flow of a market economy, किसे भी market economy का circular flow, the working model assumes that three sectors of a normal economy do not exist, बच्छे, अभी आपको कुछ टेम पले हैं, मैंने आपको क्या कहा था, कि हमारी जो economy है ना, उसमें काफे सरे sectors होते हैं, कौन-कौन से sector होते हैं, अभी बताया था, household sector होते हैं, दूसरा, producer sector होते हैं, किसरा क्या होता है, सरकारी सेक्टर होते हैं, कि government और चोथा क्या होते हैं, बच्चे, बाहर का overseas sector, जिसे हमने फॉरन सेक्टर बोला था है ना, overseas, तो बोला कि आपको मैंने शायद अभी बताया था, कि circular flow of income हमने किया था न, उसमें बच्चे, कितने सेक्टर थे हैं, household or producer, मैंने का था, बाकी सेक्टर, एक बार हम मान रहे हैं, कि बाकी सेक्टर exist ही नहीं करते हैं, ठीक हैं, वैसे होते हैं, लेकिन circular flow of income model में, जब आपको मैंने पहले दिन class था, उसमें समझाया था, कि बाकी सेक्टर हम मान के चलते हैं, कि exist नहीं करते हैं, हलाकि practical life में करते हैं, तो एस, in the circular flow of market economy, working model assumes that, three sectors of a normal economy do not exist, वो कौन से सेक्टर थे जो exist नहीं करते, हमारी model किते हैं, एक तो financial sector, एक तो financial sector exist नहीं करता, इसके लाबा, overseas sector, overseas का मतलब होते हैं, बाहरी sector, और तीसरा कौन से सेक्टर वो आपको बताना है, कि judicial नहीं, ऐसे तो कि सेक्टर नहीं सुनाएं, market बिल्कुल गलत जवाब, government, yes, right answer, और regulatory भी आपका गलत जवाब, yes, the answer is C, next question बचे क्या है आपका, आज का 9 सवाल, क्या कहता है, the circular flow of a market economy, also assume that, consumer spends all their money on goods, services and consumption, ठीक है, बिल्कुल ठीक, कि क्या question है बचे, circular flow of a market economy, क्या assume करता है, कि consumer ना सारा का सारा पैसा, spends all their money on goods, services and consumption, this means that, there is no dash on the part of consumer, सोच के बजाओ मेरे बचे, इतर देखो, आपका यह household sector है, यह कौन सा बचे, producer sector हम जानते हैं, इतर देखो, अगर मैं बोलू, household sector ने, इसे क्या देदिया बचे, factor of production देदी, क्या देदिया बचे, factor of production, producer sector बदले में, क्या देता है इसके, प्लीज बता ना, इसे देता है, factor income, क्या दे रहा है, household sector को, factor income, अब household sector ने, क्या कमा लिए हrial बचे, पैसा कमा लिया, प्लीज बताओ, यह जो पैसा, household sector ने, इन देखो, यह सारा का सारा, इधर देखे, पर इसारा का सारा, पैसा कहा चला जाता है, producer sector के पाए, किसलिए सारा का सारा consume हो जाता है ठीक ना पैसा सारा का सारा खर्च हो जाता है expenditure में और बदले में producer sector कहा देता है बच्छे goods and services सवाल पते क्या है अगर household sector इदर देखो बच्छे अगर household sector assume कर रहे हैं assume अगर household sector consumer यानि कि that means consumer अपनी जो income है उसमें से सारा का सारा पैसे spend कर देते कहां पर goods services और consumption पर इसका मतलब क्या है क्या household sector ने कोई saving की है जी नहीं बच्छे कोई saving इने की इसका मतलब क्या this means there is no saving on the part of consumer yes the answer is a I hope आपको यहां तक बात समझ आई होगी यह भी गलत यह भी गलत और यह भी आपका नेक्स्ट कोईशन क्या है बच्छे देखे प्रीज कोईशन नमबर 10 क्या बात करता है बिजनसेज प्रवाइड एंड डैश टू household through employment इसका मतलब क्या है कि बिजनसेज क्या क्या दे रहे हैं ए तो दे रहे हैं इतर देखो ए ए पार्ट यानिकि जॉब तो दे रहे हैं जॉब तो दे रहे हैं साथ में एंड और क्या दे रहे हैं household sector को through employment प्लीज बताएं employment के जरीए एक तो नौकरी मिल रहे है पका और दूसरा के मल रहे है बच्चे income यहाँ पर शब्द क्या जाएगा आपका income बच्चे product नहीं लिखेंगे main किस के लिए क्या दे रहे हैं बच्चे income पैसा दे रहे हैं ठीक है घर नहीं दे रहे हैं I hope यहाँ तक आपको बाते समझ आई होंगी next question क्या है बच्चे आज का ग्यारवा question second last क्या कहता है dash is the driving force behind the production of goods and services साधरान सा जवाब है कि goods and services goods and services produce करने के लिए driving force main चीज क्या चाहिए क्या पैसा चाहिए government policies economic policies नहीं मेरे बच्चे क्या चाहिए आपका labor ठीक ना labor main चीज क्या है बच्चे labor labor के बिना कैसे goods and services produce होगा समझ पारे बात अगर simple पैसा है न labor नहीं है काम नहीं होगा government policies नहीं काम करने वाली नहीं है कैसे production होगा economic policies ठीक है मान दिया लेकिन मेरे बच्चे labor तो सबसे ज़्यादे जरूरी है न labor के बिना तो काम कैसे करोगे सहर हम technology के सहरी कर सकते हैं बच्चे यहाँ पर technology नहीं है मान के चलते हैं यह main चीज क्या है बच्चे labor labor में होगा तो काम अत्यांत मुश्किन और आज का आखरी सवाल क्या कहता है देखी मेरे बच्चे the dash the dash is where businesses buy the material and labor needed to produce their market बड़े ध्यान से सुनना बच्चे वह कौन सी materials खरीजते हैं जहां पर businesses materials खरीद रहे हैं and labor needed to produce their product और उने labor भी चाहिए वह कौन सा market है क्या वह material market है नहीं material में labor शब्द नहीं होता है ठीक है न क्या वह employment market है employment में सिर्फ labor शब्द आ रहा है material नहीं आ रहा क्या वह काला बजार है ठीक है black market नहीं मेरे बच्चे यह तीन ही रहा है the right answer is resource market धीकर resources बच्चे दो तरह क्यों होते है रिसोर्स दो तरह क्यों होते है एक आपका raw material होता है resource और दूसरा क्यों होता है human resource human resource बच्चे human resources क्यों होते है labor आपका labor इसकलावा जो employees आपके business में काम करते हैं वो क्यों होते रही हाँ से समझ पारे वाद तो सही answer क्य ही होते हैं resource market जहां पर असानी से क्या मिल जाए और असानी से human resources मिल जाए आपको यहां तक चीजे clear हुई होंगी बच्चे प्लीज ये था आज का 12 सवाल आपका आज का test ये प्लीज मुझे comment box में जल्दी से बताएं किसके 12 बटा 12 marks है और किसके नहीं आए ठीके बच्चे आज के लिए इस class में इतना ही मिलते हैं कल thanks for listening